जनपर संबल के चंदोसी दुसित Gewaly में फुइत वायाती नगर। अपने उपर तेजाब डालेगा आरोप लगाया था धरमपाल सिंग ने मामले को प्रतम दिश्यतत संदिक्त बताया था जब मामले की घराय से च्छान बीन की गई तो संग्यान में आया कि शायद की छोटे भाई मुशायद की शाधी असलम की बहन तवस्सुम से 2012 में हुई थी परंतु दोनों के बीच अनबन रहने के कारण मुशायद ने तवस्सुम की तीन साल पहले पागवड़ा थाना छेत्र में हत्या कर देती जिसका मुकदमा पागवड़ा थाने में तर्जे जो की मुरदवाद नयायले में विचार दीन है इसी मुकदमे में फैस साहिद को गिरखतार कर लिया गया और उसके वरूद विजदीर कारेभाई की जा रही है जिनांग 3-2-2020 को एक बेक्ती ठाने पाया जिसका नाम साहिद था उससे नाग ये बताया कि मेरे उपर हयातनगर के असलम और नफीस ने मेरे उपर तेजाब डाल दिया है जिसे मैं जल गया हूँ और मेरे बच्चों पर छीटे बड़े है जब ठानेदार को ये तहरीर मिली तो इन्होंने इसकी गहराई से जाच की तो पर्थम देश्टिया ये मामला संदीक निगला उसके बाद उसी दिन गात्री में इस्पेक्टर मैं हम राजियों के साथ सारा थाना हयात नगर गए और जिसमें इसने जिसको नामित किया था उसको यहां पकड़ के ले आए और एक गवाह का भी नाम प्रेमपाल जिसका नाम लिखा था उसको भी जब ठाने पर लाए गया तो उसने कहा साम मैं तो साहिद नाम के आदम को जानता ही नहीं हूँ नहीं मेरी इसलारी चंदोशी में है मैं तो कभी इसको देखा भी नहीं हूँ तो आज जब इससे कड़ाई के लिए ये कई बार फैसले का दबाव भी बनाया लेकिन फैसला इसका भही हो पाया तो इसने ये कहानी अपने स्वहिं रची है और इसकी विधीर करवाई अब की जानी है